Hello guys and welcome है तुम लोग का एक नए वीडियो में। तो आज का वीडियो थोड़ा डिफरेंट होने वाला है। आज हम बात करने वाले हैं Steam Ban के बारे में। ओके, तो ये बहुत ही अजीब सी चीज़ एकदम से निकल के आ रही है। ये न्यूज़ कुछ दो या तीन दिन पुराना है, ठीक है। ये मेरे फ्रेंड ने आज भेजा DISCORD में एकदम से, तो मेरा देख के दिमाग ख़राब हो गया और मैंने सोचा भाई इसके ऊपर बात करनी ज़रूरी है बहुत ही ज़्यादा। तो मैं ट्राई करूँगा किसी को ऑफेंड ना कर दूँ मैं फालतू में, ओके। और मैं ट्राई करूँगा इसको थोड़ा फैमिली फ्रेंडली बनाने का पूरे वीडियो को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको देख सकें, है ना। बाकी अगर कोई दूसरी बात होती तो मेरे को इतना कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, पर भाई ये गेमिंग के ऊपर बात हो गई है, ठीक है, क्योंकि Steam भाई मेन क्लाइंट है जिसमें सारे के सारे तुम गेम्स खरीदते हो, परचेस करते हो, खरीदना और परचेस करने की बात है, या फिर तुम डाउनलोड करके खेलते हो। बहुत ही बड़ा प्लेटफॉर्म है और ये बहुत सालों से यहाँ पे है, ठीक है। तो इसको बैन करने का मेरे को कुछ सेंस लग नहीं रहा बिल्कुल भी, ये क्यों हो रहा है या फिर होने वाला है जो भी है, ठीक है। तो पूरा का पूरा मैं कहानी बताता हूँ है क्या चीज़, है ना। तो स्टार्ट करते हैं अपन पहली चीज़ से। तो हुआ क्या, दो या तीन दिन पहले IGN India ने पोस्ट डाला, पोस्ट ये पूरा का पूरा अपना वेबसाइट में डाल रखा है इन लोगों ने, कि बहुत सारे सर्विस प्रोवाइडर हैं, उन लोग ने Steam को बैन कर दिया, लोग लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं। ये मेनली चीज़ हुई थी, कोई तो अलायंस ब्रॉडबैंड है उसके साथ, और मुंबई में कुछ कुछ ब्रॉडबैंड सर्विस के साथ, और गुजरात में भी, ठीक है। अभी एक साथ कैसे हुई चीज़, सबका शक इसमें गया। तो इसके बाद लोग थोड़ा इन्वेस्टिगेशन करने लगे, उसके बाद पता पड़ा कि कुछ बैन वैन का सीन है। और जो अलायंस ब्रॉडबैंड है उसमें जब लोग ट्राई कर रहे थे एक्सेस करने का Steam की वेबसाइट को, तो उसमें लिख के आ रहा था कि कुछ गवर्नमेंट के कहने पे ये ब्लॉक करी गई है वेबसाइट, ठीक है, ऐसा लिख के आ रहा था। बट उसके बाद हुआ क्या, अभी एक या दो दिन के बाद उन लोग ने वापस खोल दिया है। तो ऐसा बहुत लोगों ने बोला है, जब भी किसी भी चीज़ को बैन करना होता है, ये जो ब्रॉडबैंड है ये सबसे पहले एक्शन लेता है, ठीक है। तो ये भी हो सकता है कि अभी कुछ थोड़े दिन में अनाउंसमेंट आ जाए Steam Ban होने का। बट अगर ये ऐसा अनाउंसमेंट आता है तो बहुत ही ज़्यादा बेकार और आलू हरकत हो गई है, ठीक है। मतलब पहले भी बहुत चीज़ें बैन हुई हैं, बट चलो उनका लगता था जस्टिफाई होता था, ठीक है, ये गलत चीज़ें हैं, बैन हुई हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इन लोग ने पहले टिकटॉक बैन कर रखा है, इन लोग ने पबजी बैन कर रखा है, इन लोग ने पॉपकॉर्न वेबसाइट बंद कर रखी है, ठीक है, बहुत कुछ इन लोगों ने चीज़ कर रखी है, बट चलो थोड़ा जस्टिफाइबल था। बट ये जो Steam के बारे में चीज़ हो रही है ये बहुत ही गलत है। अब क्या ही बोलूँ मैं। अब देखो, Steam अगर सिर्फ गेम खेलने के लिए होता तो भी चल जाता, ठीक है, बट Steam से भाई बहुत लोगों के काम भी होते हैं, है ना। जो भी मेजर मेजर गेम्स के टाइटल हैं Steam पे रिलीज़ होते हैं, क्योंकि बहुत ही बड़ा प्लेटफॉर्म है Steam, और वहीं से अपन गेम बाय करके खेल सकते हैं, उनके वीडियोस बना सकते हैं, जिससे भाई बहुत लोग की अर्निंग होती है। तो अगर ये चीज़ बैन होती है तो भाई लोगों की अर्निंग पे भी बहुत फ़र्क पड़ेगा, है ना। क्योंकि सिर्फ एंटरटेनमेंट की बात नहीं है अभी Steam से, है ना, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। उसके बाद क्या ही बोलें, और Steam Ban होता है तो भाई एक बहुत ही ज़्यादा गलत चीज़ भी बढ़ जाएगी, और वो गलत चीज़ है पायरेसी। वैसे यहाँ के लोगों को पता है, यहाँ के लोग सोचते हैं पीसी में कि भाई गेम फ्री होते हैं, बस डाउनलोड करके खेलना होता है। बट बहुत से लोगों को ये नहीं पता है कि ये भाई पायरेसी होती है, है ना। तुम प्रॉपर अगर गेम खरीद के नहीं खेल रहे हो तो तुम भाई पायरेसी कर रहे हो, एक क्राइम कर रहे हो, है ना। और अगर Steam Ban होता है तो भाई एक अकेला ज़रिया जो ख़रीदने का है गेम्स वो भी बंद हो जाएगा, और जो लोग प्रॉपर इज्जत से गेम खरीद के खेलते थे वो लोग भी पायरेसी पे उतर आएंगे। बहुत टाइम के बाद तो कुछ कुछ लोग को अकल आनी शुरू हुई है कि गेम खरीद के खेलना चाहिए, नहीं तो ऐसा डेवलपर को भी नुकसान होता है और भाई तुम तो क्राइम कर ही रहे हो अलग लेवल का। तो अगर ये बैन होता है तो यही चीज़ होएगी, बहुत सारे लोग फिर से पायरेसी करने लगेंगे और वापस जी जी हो जाएगा। और मेरे को एक और बात समझ नहीं आती, Steam के अलावा इतनी सारी चीज़ें अभी भी मार्केट में एग्जिस्ट करती हैं जिनका भाई कुछ मतलब नहीं है, होना भी नहीं चाहिए उनको यहाँ पे। इतने सारे गैम्बलिंग के ऐप्स हैं, इतने सारे फालतू वेबसाइटें हैं, पत्ते खेल लो, ये कर लो, पता नहीं क्या क्या है। यूट्यूब वीडियो कोई भी खोल के देखो भाई, गोबर गोबर चीज़ के ऐड कर रहे होते हैं लोग। यूट्यूब वीडियो तो फिर भी छोड़ दो, ये तुम टीवी देख लो, टीवी में कोई भी मैच चल रहा हो या फिर कोई भी कुछ भी चल रहा हो टीवी में, कैसे ऐड आ रहे हैं, कितने बड़े बड़े सेलिब्रिटी भाई जुए के ऐड करते हैं लिटरली। ये यहाँ पैसे लगा तो इतने पैसे डबल हो जाएंगे, ये ट्रिपल हो जाएगा, ऐसे बेकार बेकार चीज़ों के ऐड होते हैं। मैं किसी का भी नाम नहीं ले रहा क्योंकि नाम लेने से भाई फालतू के कांड हो जाएंगे, है ना। बट ये जो इतनी बेकार इलीगल चीज़ें यहाँ पे चल रही हैं उनसे कोई दिक्कत नहीं हो रही लोगों को, है ना, वो चल रही हैं सब। बट भाई Steam ने इनका पता नहीं क्या बिगाड़ा है, है ना। क्या ही बोले, बहुत ही ज़्यादा अजीब। मैं बहुत कुछ बोलने वाला था बट मैं नहीं बोलना चाह रहा क्योंकि फालतू में दिमाग ख़राब हो जाएगा, है ना। अब क्या ही करे, कुछ नहीं कर सकते, है ना, क्योंकि अगर इन लोग ने जो भी है वो पास कर दिया तो अपन तो कुछ कर नहीं सकते, है ना। और वीपीएन लगा के भी शायद Steam नहीं चलता है, वीपीएन से दिक्कत है Steam को, Steam बोलता है उनकी पॉलिसी के ख़िलाफ़ है, तो ये भी गलत हो सकता है, है ना। बस एक ही सोल्यूशन दिख रहा है मेरे को, ये जगह छोड़ के भाग जाओ, तब तुम Steam एक्सेस कर सकते हो, है ना। और कुछ नहीं कर सकते फिर ऑप्शन इसके अलावा, क्योंकि अगर आईएसपी ने अपनी तरफ से बैन कर दिया तो कुछ नहीं कर सकते हम। अब ये बैन भाई मेरे को दो रुपये का जस्टिफाई नहीं लग रहा अगर ये बैन होता है तो। बाकी देखते हैं, अभी कुछ आने वाले दिनों में पता चल ही जाएगा कि क्या होने वाला है। तो क्या ही करें, वेट ही कर सकते हैं, अब देखते हैं क्या होता है, है ना। अब मेरे को सही में यही ऐसी चीज़ें मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है, क्योंकि देखो इतने साल से सब चल रहा है प्रॉपरली, कुछ दिक्कत नहीं हो रही है, है ना, सब सही से चल रहा है, सब अपना गेम्स खरीद रहे हैं, खेल रहे हैं। बट ये जो एकदम से उंगली करने वाली हरकतें होती है ना, ये बहुत गलत हैं। जो सीधा चल रहा है वो करने दो, अपने काम से काम काम रखो ना यार, क्या ज़रूरत है तुमको फालतू चीज़ें बैन करने की।
गेमिंग का पता भी नहीं होगा लोगों को कि क्या होता है, बस उनके सामने एक नाम आ गया, चलो ये हो गया, आओ इसको बैन कर देते हैं, और पूछेंगे क्यों किया, कोई फालतू सा रीज़न दे देंगे, ऐसा इसलिए था इसलिए बैन कर दिया। अब इनके रीज़न का कुछ सेंस भी नहीं बनेगा। देखना अगर बैन के टाइम अगर ये बोलेंगे तो कुछ रीज़न नहीं होता। जो भी इन लोग ने आज तक चीज़ें बैन करी हैं कुछ ढंग का रीज़न नहीं है, सब फालतू में बैन किया है। कुछ कुछ चीज़ें हो सकती हैं इनको किया होगा जो ज़रूरी हैं, बट ज़्यादातर चीज़ें जो अननेसेसरी हैं उनको भाई मेरे को तो पता नहीं क्यों बैन कर रखा है। ऐसी बहुत सारी चीज़ों के ऊपर बात कर सकता हूँ मैं, बट वो थोड़ा ऑफ टॉपिक हो जाएगा चैनल के हिसाब से। ये थोड़ा गेमिंग से रिलेटेड टॉपिक था इसलिए मेरे को यहाँ पे बात करना थोड़ा ज़रूरी लगा, है ना। वैसे मैं कुछ बोलता नहीं हूँ, मेरा वीडियो वगैरह शेयर करो, बट ये थोड़ा ज़रूरी टॉपिक है, ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक पहुँचेगा तो अच्छा रहेगा। तो अगर शेयर कर सकते हो तो ज़रूर कर देना, है ना। बस यही बात है। अब Steam देखो क्या चीज़ है, उधर तुमको सारी चीज़ें एक ही जगह मिल जाती हैं, सारे गेम एक ही साथ मिल जाते हैं, है ना। तो तुमको इधर उधर भटकने नहीं पड़ता कोई भी गेम ढूंढने के लिए। अभी क्लाइंट्स तो बहुत सारे गेम्स के, बट Steam में सस्ते मिल जाते हैं, अच्छे मिल जाते हैं। जब से मैंने गेमिंग शुरू करी है मेरे को कुछ सात से आठ साल होने आ रहा है, ठीक है। सात से आठ साल से जितने भी गेम्स हैं मैंने सब Steam में ही खरीदे हैं। तो एक तो ये नुकसान की बात अलग हो जाती है, ऊपर से एक और हो जाता है कि भाई इतना जो पैसा उड़ाया है मैंने वो भी बर्बाद हो जाएगा अगर ये बैन हुआ तो। आज के टाइम पे मेरे Steam अकाउंट की वैल्यू कुछ होगी डेढ़ से दो लाख रुपए आराम से, ठीक है। और ये मतलब हमेशा नहीं, धीरे धीरे मैंने सेल पे ख़रीद खरीद के सब सामान यहाँ पे जमा किया है ताकि अपन एक प्रॉपर डिसेंट लाइब्रेरी बन सके गेम्स की, है ना। और जो भी मैंने लिए हैं वीडियोस बनाने के लिए लिए हैं सारे गेम्स, जिनके फ्यूचर में कभी ना कभी वीडियो बनाऊंगा बनाऊंगा, तो काम के हिसाब से मैंने इन्वेस्टमेंट करी थी इनमें। और धीरे धीरे वही जैसे पॉकेट मनी वगैरह मिलती है वही जमा कर करके स्ट्रगल कर करके लिए हैं भाई एक एक गेम। और अगर इतना सब दिमाग ख़राब करके तुम्हारी जो लाइब्रेरी अगर तुमसे छीनी जाएगी तो कितना दिमाग का दही का रायता बन जाएगा, ये सोचो तुम। मेरी लाइब्रेरी चलो इतनी बड़ी है, मेरे से भी बहुत लोग हैं जिनकी लाइब्रेरी बहुत बड़ी बड़ी होगी, जिन पे ज़्यादा बड़ी लाइब्रेरी भी नहीं, जिनने छोटे छोटे गेम्स खरीदे हुए, थोड़े थोड़े खरीदे हुए, उनका भी दिमाग ख़राब होगा भाई ये बात सुन के। क्योंकि तुम कहीं इन्वेस्टमेंट करते हो तो ये सोच के करते हो कि वो चीज़ तुम्हारे पास हमेशा रहेगी, बट ऐसे कुछ चीज़ें आके फालतू में उंगली करें और तुम्हारी चीज़ को तुमसे छीन लें तो कितना दिमाग ख़राब होगा ये सोचना, है ना। और अगर कोई बैन करने वालों में से वीडियो देख रहा है तो अगर बैन करने वाले हैं ना तो मेरे को कुछ दो ढाई लाख रुपए ट्रांसफ़र कर देना बैन करने से पहले, ठीक है, ताकि जो नुकसान है मेरा थोड़ा कम हो जाए। तो बस आज के लिए इतना ही रखता हूँ मैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और मैं कल आता हूँ वापस कोई नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।